यह चोटा सा वीडियो मैसेज में नर्स्ट्री के लिए बना रहे हैं क्योंकि यह वो बच्चे हैं जिनकी fine motor skills के उपर ही काम करना होता है fine motor skills से मतलब मेरा यह कि pencil को hold करना ठीक तरीके से लिखना और यह इन बच्चों के लिए काफी बड़ा challenging task होता है उसमें हम parents इनको empower करने की तरफ ध्यान दे तो यह बच्चे जबती और अच्छा सीख जाएंगे in nutshell छोटे और सीधे असान शब्दों में मैं कहूं तो यह कि मैं parents से यह cooperation चाहते हूं कि जो बच्चों help मत करिए उसका हाथ hold करने में उसके साथ formations को ठीक करने में उसके साथ इसके लिए parents के लिए सिरफ यह एक challenge रहता है कि वह काम जो parents को लगता है एक page का है तो पांच मिनट में हो जाना चाहिए बर जब बच्चा आपके लिए बहुत बड़ी opportunity है जिसमें बच्चा आपको अपने स्कूल का experience बताएगा शायद कोई और इदर उदर की बात करेगा तो हम अपने बच्चे के साथ हो time एक food fully spend भी करें उसको भी जाने उसको भी अपनी मां का प्यार मिलता है और साथ ही साथ आपको यह पता चलेगा कि आपके बच्चे में डेली बेस पे क्या progress हो रही है तो आप इस चीज़कर ध्यान रखिए बच्चे को काम कराईए अच्छा कराईए नीट and clean कराईए गलत ह होने पर इरेज करिए अपनी patients lose मत करिए बट उसको सारा काम खुद करने दीजिए थैंक यू